बिहार बोर्ड से Ofss के थ्रू Class 11th में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुका है और बिहार बोर्ड के काफ़ी छात्र उसमें आवेदन कर चुके हैं। ऐसे में आप लोगों की तरफ से दो महत्वपूर्ण प्रश्न प्राप्त हो रहा है, उन दोनों प्रश्नों की चर्चा करेंगे। पहला सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रथम मेरिट लिस्ट बिहार बोर्ड कब जारी करेगा, अर्थात कि नामांकन भी तो आवेदन हो रहा है तो नामांकन की प्रक्रिया की शुरुआत कब होगा, किस कॉलेज में हमारा नामांकन होगा, कैसे नामांकन होगा, इस प्रश्न की जवाब समझेंगे। उसके साथ साथ दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि हमने कोई भी जानकारी अपने आवेदन करते समय हमने फॉर्म में भर दिया है तो उसमें हम सुधार कैसे करा सकते हैं, या कॉलेज का ही विकल्प हमने गलती से कोई एक पे स्थान पे मुझे भरना था वो दो पे चला गया, दो का एक पे आ गया, तो उसमें कैसे एडिट करके हम उसको सुधार कर सकते हैं। तो आप, आपके इन दोनों प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेरिट लिस्ट को लेकर। तो देखिए यहाँ पे एक अपडेट है कि इन नामांकन के लिए दो पॉइंट तीन आठ लाख सीटें बढ़ी, अर्थात कि यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि ऑनलाइन आवेदन हो रहा है, सोलह लाख के लगभग छात्र ऐसा उम्मीद है कि आवेदन करेंगे और तीन बार जो है आपका सूची जारी होगा, अर्थात कि तीन बार मेधा सूची का मतलब वही आपका प्रथम मेरिट लिस्ट, द्वितीय मेरिट लिस्ट और तृतीय मेरिट लिस्ट जारी होगा। और मैट्रिक में बारह लाख परीक्षार्थी पास हुए थे बिहार बोर्ड से। अब यहाँ पे ध्यान से आपको समझना है कि यहाँ पे जानकारी दिया जा रहा है कि पहले आपको अठारह लाख अस्सी हज़ार आठ सौ सत्तर सीट पे नामांकन होने वाला था, दो लाख अड़तीस हज़ार सीट और बढ़ गया, अर्थात कि टोटल अब बीस लाख से अधिक सीट पे नामांकन होगा। यहाँ पे भी बताया गया है कि तीनों संकाय को मिलाकर बीस लाख से अधिक सीट है, जिसमें मैट्रिक से बारह लाख विद्यार्थी पास हुए जो बिहार बोर्ड से, वो सभी आवेदन करेंगे। उसमें से कुछ विद्यार्थी दूसरे जगह भी चले जाते हैं, लेकिन फिर भी आंकड़ा ये लेकर चला जा रहा है कि मान लीजिए टोटल बारह लाख विद्यार्थी उसमें आवेदन करते हैं। उसके बाद सीबीएसई, आईसीएसई और अदर बोर्ड के छात्र दो से ढाई लाख आवेदन करते हैं, अर्थात कि टोटल देखा जाए तो मात्र अगर खूब अधिकतम आवेदन होगा तो सोलह लाख, नहीं तो न्यूनतम चौदह से पंद्रह लाख पे भी आवेदन सिमट जाएगा। आप सोचिए सीट कितना है बीस लाख और आवेदन मात्र अगर मान लीजिए इसी आंकड़ा को माने हम लोग सोलह लाख, तभी चार लाख सीट बहुत होता है। चार लाख सीट ऐसे ही बिहार बोर्ड का खाली रह जाएगा Class 11th में नामांकन को लेकर। आपको पहले तो आपको कोई भी डिवीजन है, आप कोई भी कॉलेज का चुनाव किए हैं तो आपको थोड़ा सा भी अब टेंशन नहीं लेना है, आपका नामांकन होगा। क्योंकि सोचिए बीस लाख अब सीट हो चुका है, बीस लाख से अधिक सीट टोटल अधिकतम अगर खूब आवेदन आएगा तो सोलह लाख आएगा, तभी चार लाख आपका सीट बच जाएगा, आपका नामांकन हो जाएगा। हो सकता है आपका अंक कम हो या आप गलत चुनाव कर रही हो कॉलेज, तो हो सकता है आपका प्रथम मेरिट लिस्ट के आधार पर नामांकन नहीं हो पाए, तो द्वितीय तृतीय सभी मेरिट लिस्ट आएगा तो उसके आधार पर नामांकन आप करा सकते हैं। लोगों का पहला जो प्रश्न था कि प्रथम मेरिट लिस्ट कब आएगा, प्रथम मेरिट लिस्ट के बारे में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो आपका Ofss के थ्रू नामांकन के लिए ऑफिशियल अपडेट जारी किया था, उसमें स्पष्ट रूप से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से बताया गया है कि भले ही अभी बिहार बोर्ड के छात्र ऑनलाइन आवेदन करने जा रहे हैं, उनके लिए पोर्टल ओपन हो रहा है, या जिन जिन बोर्ड के छात्र छात्राओं का रिजल्ट है वो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जैसे ही सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के छात्र छात्राओं का रिजल्ट आएगा उनको कम से कम 10 दिन आवेदन का मौका मिलेगा। उसके बाद संयुक्त रूप से मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। तो समझ सकते हैं अभी मेरिट लिस्ट में काफी समय है। आप लोग अभी वही छात्र आवेदन करें जो बिहार बोर्ड या किसी अन्य बोर्ड से जिनका मैट्रिक का रिजल्ट आ चुका है। उसके बाद जैसे ही सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड का रिजल्ट आएगा तो उस रिजल्ट जारी होने के कुछ दिन बाद बिहार बोर्ड उनको भी मौका देगा। कम से कम 10 दिन का समय हर साल देता है उन लोगों को, तो 10 दिन का समय दिया जाएगा। वो लोग भी ऑनलाइन आवेदन करेंगे और उनके लिए जैसे ही आवेदन का पोर्टल बंद होगा उसके जस्ट एक सप्ताह के भीतर भीतर आपका प्रथम मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। तो समझ सकते हैं, इसी से आप डेट का अनुमान लगा सकते हैं कि अभी काफी समय है। हर जगह यही जानकारी दिया जा रहा है कि 3 मेरिट लिस्ट आएगा, छात्र छात्राओं को थोड़ा सा भी टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद सीट खाली रहेगा तो संस्थान अपने हिसाब से ऑन द स्पॉट एडमिशन का मौका दे सकते हैं। अब बात करते हैं कि कैसे मेरिट लिस्ट में आप नाम देखेंगे या अगर आप आवेदन कर चुके हैं या नहीं किए हैं तो कैसे आप आवेदन करेंगे, और उसके साथ आप आवेदन कर चुके हैं तो कोई भी विकल्प में बदलाव करना होगा तो वो मौका आपको कैसे कब से मिलेगा और कैसे आप बदलाव कर पाएंगे। तो इसके लिए देखिए सभी काम करने के लिए अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए। इस तरह गूगल सर्च बॉक्स में आपको आना है और इस चैनल का नाम ध्यान से देख लीजिए, ऐसे A r Carrier Point आपको टाइप करना और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। आपको चले जाना है, लास्ट में देखना है डॉट कॉम अर्थात कि A R carrier point dot com website पे सिंपल सा आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए कुछ इस तरह ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होगा। यहाँ पे थोड़ा सा आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिए एडमिशन का सेक्शन मिल जाएगा और एडमिशन के सेक्शन में यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है सबसे ऊपर Bihar board inter admission online form 2022 से 24। सिंपल सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने इंटर नामांकन को लेकर एक एक जानकारी यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके एक एक जानकारी आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे सभी जानकारी समझाया गया। यहीं पे जैसे ही देखिए डेट बढ़ेगा तो यहाँ पे डेट अपडेट कर दिया जाएगा। अभी डेट आप जानते हैं 30 तक निर्धारित किया गया, लेकिन डेट बढ़ेगा। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन है, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर अप्लाई नहीं किए हैं तो यहाँ से सभी प्रोस्पेक्टस पढ़ सकते हैं, हर चीज जानकारी यहाँ पे है। अब अगर आप फॉर्म आप भर चुके हैं तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट लॉगिन जो है इस पर सिंपल से आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पे जिस मोबाइल नंबर से आप फॉर्म भरें, जो मोबाइल नंबर आप दिए थे जिस पर ओटीपी आया था, वो मोबाइल नंबर आपको टाइप करना है और यहाँ पे आपको पासवर्ड टाइप करना है। और ये दोनों जानकारी पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस के द्वारा प्राप्त हुआ होगा और ये पासवर्ड मोबाइल नंबर भर के और ये जो कैप्चा यहाँ पे दिखाया जा रहा है अंक वाला, इसको यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा। जैसे six one seven six three five है तो इसको इसमें टाइप करके यहाँ पे लॉगिन कीजिएगा तो आप जो भी फॉर्म भरे होंगे उस फॉर्म में जो भी आप जानकारी दिए होंगे पूरा जानकारी आपका ओपन हो जाएगा, कौन कौन सा कॉलेज बने, क्या क्या डिटेल है। तो अभी आपको एडिट करने का मौका नहीं दिया गया है, आपको थोड़ा सा भी नहीं घबराना है। आप कोई भी कॉलेज के विकल्प में इधर उधर किए हैं तो उसे आपको चिंता लेने की कोई भी बात नहीं, क्योंकि कॉलेज के विकल्प में आप बदलाव करेंगे जब प्रथम मेरिट लिस्ट आएगा या बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो आपको एडिट का विकल्प देगा तो उसमें आपको क्या होता है कि मान लीजिए मेरा प्रथम मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ तभी हमें मौका मिलता है, यहीं से स्टूडेंट लॉगिन करके मैं क्या करूंगा, अपने कॉलेज के विकल्प में बदलाव करूंगा, मैं दूसरा कॉलेज भी भर सकता हूं या उसी के क्रम में मैं बदलाव कर सकता हूं। या अगर मान लीजिए मेरा नाम आ भी गया है प्रथम मेरिट लिस्ट में लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं कि नहीं, मुझे उस कॉलेज में नामांकन ही लेना है, अर्थात कि मुझे स्लाइड अप करके दूसरे कॉलेज में जाना है, तभी मैं यहीं स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करके जो हमारा फॉर्म भरेगा तो वहाँ से एडिट का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे मैं स्लाइड अप चुनूंगा और फिर से अपने कॉलेज के क्रम में बदलाव करूंगा और वेट करूंगा द्वितीय मेरिट लिस्ट का, तो वहाँ पे हमारा नाम आएगा, तो जो भी मेरा मनपसंद कॉलेज मिलेगा उसमें मैं नामांकन करा सकता हूँ। तो एडिट का विकल्प आपको बाद में मिलेगा, अभी कोई भी एडिट का विकल्प बिहार बोर्ड की तरफ से नहीं दिया गया है। अभी के इस पूरे वीडियो के हम लोग सारांश टू द पॉइंट समझने का प्रयास करें तो अगर आपका कितना भी अंक आया तो देखिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति सीट बढ़ाते हुए जा रहा है। पहले अठारह लाख से अधिक सीट पर नामांकन होने वाला था, आप देख रहे हैं, मैंने आपको अपडेट दिखाया कि अब बीस लाख से अधिक सीट पर नामांकन होगा। इसके बाद जो दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोग का था कि मेरिट लिस्ट कब आएगा, तो बिहार बोर्ड अपने अपडेट में स्पष्ट रूप से कहा है कि मेरिट लिस्ट तभी आएगा जब आपका सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड का रिजल्ट आएगा। उन छात्र छात्राओं को भी नामांकन का मौका दिया जाएगा, वो लोग भी आवेदन कर लेंगे। इस सात दिन के भीतर भीतर आपका मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। और एडिट कुछ भी करना होगा तो आगे आपको जब भी मौका मिलेगा बिहार बोर्ड, तो यहीं से स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करके आप एडिट कर पाएंगे, जैसे मैंने बताया वैसे मोबाइल नंबर और पासवर्ड टाइप करके। फॉर्म नहीं भरे तो यहाँ से आकर फॉर्म जरूर भर लीजिए। और उसके साथ साथ अगर आप फॉर्म भर चुके हैं तो आपका क्या क्या जानकारी भरा है, कहीं पे कुछ गलत तो नहीं हुआ है, कौन कौन सा कॉलेज सेलेक्ट किए हैं, वो स्टूडेंट लॉगिन यहाँ पे आकर अपना मोबाइल नंबर पासवर्ड भर के आप अपना पूरा फॉर्म यहाँ से देख सकते हैं, उसका पीडीएफ फॉर्मेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। कर रहा हूँ आपके हर एक प्रश्न का जवाब इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त हो चुका है। जैसे कोई इसको लेकर अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे, या आपके तरफ से कोई भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके मन में चल रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में अगर आप पूछते हैं तो अगले वीडियो में आपके प्रश्न का जवाब जरूर मिल जाएगा। तब तक के लिए यहाँ पे आकर स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करके अपना फॉर्म देख लीजिए किस रूप में आपका भराया है, कौन कौन कॉलेज का विकल्प आप भरे हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।